फ्रेंड्स, आज हम सम्राट अकबर की जन्म कुंडली का विश्लेषण करेंगे। इनका पूरा नाम जलालउद्दीन मोहम्मद अकबर था। इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। इनका जन्म जो है पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस में हुआ था, उमरकोट किला सिंध में। इनके पिताजी का नाम हुमायूं था, माता का नाम नवाब हमीदा बानो बेगम साहिबा था। और इन ये जो है चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन में सम्राट बने थे, मतलब इनका राज्याभिषेक हुआ था। अकबर को मुगल साम्राज्य के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। इन्होंने इनको जो है हिंदू मुस्लिम दोनों ही वर्गों का बराबर प्यार और सम्मान मिला। इन्होंने दीन इलाही नामक धर्म की स्थापना की, जिसमें सभी धर्मों को समान आदर सम्मान दिया जाता था। उनका दरबार हर समय खुला रहता था। अकबर ने हिंदुओं पर लगने वाला जजिया कर समाप्त किया। पर इसके अलावा भी और भी कई कार्य किए, जिसके कारण कि हिंदू मुस्लिम दोनों ही उनके प्रशंसक बने। मात्र तेरह वर्ष की आयु में अपने पिता की मृत्यु के उपरांत दिल्ली की राजगद्दी पर बैठे थे। अपने साम्राज्य के गठन करने, उत्तरी और मध्य भारत के सभी क्षेत्रों को एक छत्र एक अधिकार में लाने में अकबर को दो दशक लग गए थे। भारतीय उपमहाद्वीप के एक बड़े भूभाग पर सम्राट के रूप में अकबर ने शासन किया। अकबर के शासन का प्रभाव देश की कला संस्कृति पर भी पड़ा। उनको चित्रकारी, ललित कलाओं में काफ़ी इंटरेस्ट था और ये हम उनके जो महल है उसमें भी देख सकते हैं। इन्होंने मुगल चित्रकारी के विकास के साथ ही यूरो, यूरोपीय शैली का भी स्वागत किया। इनको साहित्य में भी बहुत रुचि थी। अनेक संस्कृत पांडुलिपियों व ग्रंथों का फारसी में अनुवाद कराया और फारसी ग्रंथों का संस्कृत व हिंदी में भी अनुवाद अनुवाद करवाया था। तो चलिए देखते हैं akbarthegreat की कुंडली। तो सबसे पहले देखिए इसमें एक जो बहुत अच्छा योग बनता है वो है लगन में देखिए कौन बैठा है। लगन में जो है उच्च का शनि बैठा है, शुक्र जो है अपनी राशि में बैठा है, साथ में बैठा है बृहस्पति, यानी कि दो गुरु बैठे हैं, कर्म कारक बैठा है और इनके त्रिकोण में कौन है? राहु। साथ ही कौन बैठा है यहाँ पे? चंद्र। तो फ्रेंड्स जो जुपिटर, सैटर्न, वीनस, राहु होता है, जब इनका आपस में कुंडली में कनेक्शन होता है और ये बहुत स्ट्रांगली प्लेस्ड होते हैं कुंडली में, बहुत अच्छी तरह से बैठे होते हैं, सुदृढ़ स्थिति में होते हैं, तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग, फॉर्चुनेट और बहुत धन, बड़ा धनयोग बनाते हैं। मतलब इतना धन होता है व्यक्ति के पास कि वो गिन नहीं सकता।
अब देखिए यहाँ पे जो चंद्र की स्थिति है स्थिति है नाइन्थ भाव में। चंद्र की स्थिति देखिए नाइन्थ भाव में, यानी कि जुपिटर से नाइन्थ भाव में चंद्र की स्थिति है, यानी कि त्रिकोण में आ गया। और यहाँ पे जो जुपिटर के साथ में शुक्र और मून का कनेक्शन बनता है, ये व्यक्ति को कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में रुचि देता है, इंटरेस्ट देता है। यहाँ पे जो सूर्य है, सन देखिए यहाँ पे, ये किसमें, स्कॉर्पियो साइन में, यानी वृश्चिक राशि में, जो कि वाटर साइन होता है। तो वाटर साइन में जब सूर्य आ जाता है तो सूर्य में कमी हो जाती है और ये जो बताता है कि फादर की हेल्थ इनकी ठीक नहीं थी, या फिर इनकी जो फादर हैं उनकी उनको हेल्थ इश्यूज थे और उनकी एज भी थोड़ी कम थी, क्योंकि यहाँ पे देखिए राहु फिफ्थ हाउस में बैठा है। फिफ्थ हाउस कौन सा होता है? ये राहु का घर होता, वो सूर्य का घर होता है। यहाँ पे फिफ्थ हाउस जो है सूर्य की अपनी राशि होती है इसमें, सिंह राशि, और यहाँ पे राहु बैठा है। और यहाँ पे जब जू, जुपिटर जो है तेरहवें साल में सूर्य से मिला, सूर्य कौन है? राजा। ये तो हम जानते हैं सूर्य राजा होता है, और फिफ्थ हाउस किसका होता है? राज सिंहासन का, ठीक है, इसलिए फिफ्थ हाउस को राज सिंहासन भी बोला जाता है। और जब तेरहवें तेरहवें साल में जुपिटर जो है सूर्य से यहाँ पे मिलता है तो उनको राजपद मिला, अकबर को सिंहासन मिल गया। यहाँ पे कहते हैं अकबर की सात रानियाँ थी और कितने मल्टीपल अफेयर्स थे ये पता नहीं, आ, लेकिन आ, सात रानियों के बारे में बताया जाता है, यानी मल्टीपल मैरिजेस। तो यहाँ पे देखिए जो जुपिटर है, जुपिटर जुपिटर कौन होता है? जुपिटर जीव कारक होता है। जुपिटर यहाँ पे है और इसके संबंध देखिए यहाँ पे किस किस से बनते हैं? सैटर्न से, वीनस से, मून से, राहु से, ठीक है ना। तो ये बताते हैं कि जातक के मल्टीपल रिलेशंस हो सकते हैं। राजा लोग तो वैसे भी आपने देखा ही होगा, हिस्ट्री पढ़ी होगी, राजा लोगों के की तो कई शादियाँ होती थी। और ये भी पता चलता है कि राहु का इन्वॉल्वमेंट है तो डिफरेंट कास्ट की थी।
अब यहाँ पे देखिए जो मंगल बैठा है वो उच्च का होके बैठा है, उच्च राशि में बैठा है फोर्थ हाउस में। तो यहाँ पे जब मंगल उच्च राशि में होता है, मंगल कौन होता है? सेनापति, यानी कि ये क्या बताता है? ग्रेट वॉरियर, यानी कि महान योद्धा। क्योंकि यहाँ पे जो फोर्थ हाउस होता है वो मून का होता है, और चंद्र की राशि में जो है मंगल वो नीच का होता है, तो इस योद्धा की कुछ कमियां भी थी। अकबर जो कहा जाता है अकबर के बारे में कि वो बहुत काफ़ी मतलब फूडी थे। तो जब जुपिटर का वीनस मून से संबंध बनता है तो जातक फूडी हो जाता है। यहाँ पे जो है केतु, केतु देखिए यहाँ पे इलेवेंथ हाउस में बैठा है, जुपिटर से इलेवेंथ हाउस में बैठा है। अगर हम इसको त्रिकोण के हिसाब से माने तो वो सन से सेकंड हाउस में आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बताता है? जातक को यहाँ पे थ्रोन मिल गया, आगे फ्लैग मिल गया, यानी कि सम्राट। अभी यहाँ पे जो बुध है, बुध तीसरे घर में बैठा है और केतु जो है पंचम दृष्टि दे रहा है मरकरी को। तो यहाँ पे मरकरी का केतु से कनेक्शन हो जाता है, क्योंकि व्यक्ति में एनालिटिकल स्किल्स देता है। खासतौर पे ये ये प्रेम संबंध के लिए भी जाना जाता है वैसे। सन से सेकंड हाउस में मरकरी है, उसके साथ में उसके मरकरी के जो है नाइन्थ हाउस में केतु है। तो इससे क्या होता है, ये कौन सा योग बनाता है? ये व्यक्ति में एडमिनिस्ट्रेशन की स्किल्स भी देते हैं कि व्यक्ति में एडमिनिस्ट्रेशन की स्किल्स भी होती हैं। और जब मंगल है, मंगल उच्च का हो गया, मंगल जो है थर्ड हाउस का कारक भी कहा जाता है। और जब थर्ड हाउस का कारक जो है उच्च का हो जाता है, यानी कि स्किल्स जो है वो एग्जाल्टेड, स्किल्स एग्जाल्टेड हो गई। यहाँ पे मार्स एग्जाल्ट कर गया, यानी कि स्किल्स एग्जाल्टेड हो गई, मतलब हाई लेवल की स्किल्स थी उसके अंदर। सैटर्न जुपिटर का जब जब साथ में होते हैं किसी कुंडली में, तो यानी कि जो व्यक्ति होता है वो लकी होता है काफ़ी, यानी कि लक उसके आगे आगे चलता है। व्यक्ति जैसे जैसे अपने क्षेत्र में कर्म करता जाता है, जैसे जैसे आगे बढ़ता है, उसको भाग्य का साथ मिलता है और व्यक्ति ऊंचाइयों को छूता जाता है। जुपिटर के आगे यहाँ पे सैटर्न है। जुपिटर के आगे जब सैटर्न होता है तो व्यक्ति को है जो नेम फेम उच्च कोटि का मिलता है। अब यहाँ पे देखिए जो अकबर की जो डेथ हुई है, अकबर की जो डेथ हुई है वो कब हुई है? सिक्सटीन हंड्रेड एंड फाइव में, यानी सिक्सटी थ्री ईयर्स ऑफ एज में हुई है। और सिक्सटी थ्री थ्री ईयर्स पे जो था जुपिटर का जो प्रोग्रेशन होगा वो सिक्स हाउस में होगा लगभग। और सेकंड हाउस से इसका संबंध यहाँ पे सेकंड हाउस से बन जाता है जुपिटर का। और राहु जो था वो यहाँ पे था सेकंड हाउस। फ्रेंड्स, इनकी डेथ के टाइम पे जो है, जो जुपिटर का प्रोग्रेशन था वो था सिक्स हाउस में, यहाँ पे था, और सेकंड हाउस में थे राहु और मून। तो ऐसा लगता है कि जैसे कि इनकी जो डेथ है फूड फूड पॉइजनिंग से हुई हो, ऐसा हो सकता है। यहाँ पे जो राहु है वो फिफ्थ हाउस में बैठा है और फिफ्थ का जो लॉर्ड है वो सिक्स्थ और एट्थ लॉर्ड के साथ लगन में बैठा है, ठीक है। तो ये शो करता है कि इनको संतान से सुख कम मिलेगा या फिर संतान से शत्रुता हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये था अकबर की कुंडली का विश्लेषण। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.